बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो व्यूवर्स, आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए illustrator का ट्यूटोरियल और इसमें मैं आज आप लोगों को बताऊँगी magic wand tool and lasso tool के बारे में। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Magic Wand tool कहाँ पर है। अगर आप अपने माउस के कर्सर को सिलेक्शन टूल के बिल्कुल जो नीचे टूल है उस पर लेकर जाएंगे तो आपका illustrator आपको बताएगा कि ये Magic Wand tool है और इसकी शॉर्टकट की है वाई। तो चलें देखते हैं हम इसे किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। मैंने Magic Wand tool क्लिक किया। ये व्यूवर्स इतना ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता टूल, और लेकिन फिर भी ये इसमें मौजूद है तो फिर भी आपको बताना ज़रूरी है। तो चलें मैं आपको बताती हूँ इससे हम क्या कुछ कर सकते हैं। इस इससे असल में हम लोग सेम वैल्यूज़ की जो आ, हमारी ऑब्जेक्ट्स हैं उन्हें सेलेक्ट कर सकते हैं। इस पर अगर मैं डबल क्लिक करती हूँ तो आप देखेंगे कि मेरे पास एक छोटी सी विंडो खुली है जिसमें मुख्तलिफ़ ऑप्शंस हैं। ठीक है, ये डिफरेंट ऑप्शंस हैं, आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल जो मेरा चेक लगा हुआ है वो मैंने फ़िल पे यानी कि फ़िल कलर पे चेक लगाया हुआ है और इसका टॉलरेंस मैंने ज़ीरो रखा हुआ है। ठीक है, तो अगर मैं अब अपने आर्ट बोर्ड पे सेम कलर के फ़िल को सिलेक्ट करना चाहती हूँ तो मैं सिर्फ एक सिंगल क्लिक से पूरे आर्ट बोर्ड पे सेम कलर के फ़िल को सिलेक्ट कर लूँगी। यानी कि इस तरह से ये देखें, मैं अगर रेड क्लिक करती हूँ, ठीक है, मैंने रेड कलर पे आ, क्लिक किया तो मेरे आर्ट बोर्ड पर जितना भी रेड कलर था वो सारे का सारा जो है वो सिलेक्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब मैं चाहूँ तो इसे यहाँ से चेंज कर लूँ इसका कलर, या फिर जो यानी कि मेरा दिल चाहे मैं इससे कर सकती हूँ इस तरह से। तो ये आप देखेंगे इसका कलर चेंज हो चुका है। इसका कलर आप कोई भी रख सकते हैं, डार्क लाइट जो भी आप चाहें। ठीक है, बहुत ही बुरा कलर आ रहा है, मैं थोड़ा शार्प कलर रखती हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से नज़र आए। ये लें। और अब अगर आप देखें इसमें ये तो हो गया कि हमने सेम फील को यानी सिलेक्ट किया। अगर मैंने ग्रीन पे क्लिक किया तो ये देखें आप, मेरे पास जितना भी ग्रीन कलर है वो सारे का सारा जो है वो सिलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसे भी मैं चाहूँ तो चेंज कर सकती हूँ जैसे मुझे ज़रूरत हो। और अगर मैंने ब्राउन कलर पे क्लिक किया तो ये देखें सारा ब्राउन कलर सेलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और अब अगर आप देखें इस पर डबल क्लिक करें तो आपके पास है स्ट्रोक कलर, यानी कि अगर मैं इस पर जो है वो चेक लगाऊंगी, इसका चेक हटा देती हूँ मैं फिल कलर का, स्ट्रोक कलर पे चेक लगाती हूँ तो अब आप देखेंगे कि मेरे पास जो सेम कलर के स्ट्रोक्स होंगे वो सिलेक्ट हो जाएंगे। वैसे मेरे पास यहाँ ब्लैक है तो ये देखें मैंने ब्लैक पे क्लिक किया तो ये पूरे आर्ट बोर्ड पे मेरे पास ऑलमोस्ट ब्लैक कलर का स्ट्रोक है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ ये इस एक सर्कल को छोड़कर। तो आप देखेंगे मेरे पास सारा ब्लैक कलर का जो स्ट्रोक है वो सिलेक्ट हो गया है। तो अगर मैं इस वाइट पर क्लिक करूँगी तो ये आप देखेंगे कि मेरे पास जितने भी वाइट स्ट्रोक थे वो सारे के सारे सिलेक्ट हो चुके हैं। अगर मैं चाहूँ तो इसका कलर चेंज कर सकती हूँ अकॉर्डिंग टू मी, ठीक है, जैसे मर्ज़ी मैं इसका कलर रख सकती हूँ। वैसे मैं ये रखना नहीं चाहूँगी, वाइट ही ठीक है। तो अब अगर आप देखें उसमें तो स्ट्रोक वेट है, यानी कि जो सेम साइज़ के स्ट्रोक होंगे वो सिलेक्ट होंगे। मैंने ये जो एक स्ट्रोक है ये रखा हुआ है, सॉरी, हम इस पर स्ट्रोक कलर को हटाकर स्ट्रोक वेट पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो हमारे पास जो सेम साइज़ के स्ट्रोक होंगे वो सिलेक्ट हो जाएंगे। सीरियस मेरे पास जितने भी ये सेम साइज़ के थ्री पॉइंट का स्ट्रोक था वो सारा सिलेक्ट हो चुका है। अब मैं इसका स्ट्रोक साइज़ जो है वो चेंज कर सकती हूँ, बढ़ा सकती हूँ, कम कर सकती हूँ, जैसे चाहूँ कर सकती हूँ, ठीक है, ये मुझ पे डिपेंड करता है। तो बस इतना सा है Magic Wand tool, इतना ज़्यादा कोई मुश्किल नहीं है। इसी तरह इसमें ओपेसिटी है, ब्लेंडिंग मोड है, तो इसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो आप ख़ुद भी एक्सप्लोर करें तो आप लोगों को इंशाल्लाह मज़ा आएगा। इसके अलावा मैं आपको बताती हूँ Lasso tool के बारे में। तो ये रहा Lasso tool, इसके लिए मैंने एक अलग फ़ाइल बना कर रखी हुई है, तो चलें वहाँ चलते हैं। यहाँ अगर आप देखें, मैं यहाँ से ले लेती हूँ Lasso tool. अब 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 इतना ज़्यादा ये टूल भी यूज़ नहीं होता, ठीक है, तो लेकिन फिर भी आपको बताना ज़रूरी है, इसलिए बता रही हूँ आप लोगों को। तो ये सारा काम जो हम Lasso tool से करते हैं वो सिलेक्शन टूल से भी हो जाता है, ठीक है, इजीली हो जाता है, कोई मुश्किल काम नहीं है। लेकिन फिर भी Lasso tool असल में फ्री हैंड सिलेक्शन है, ठीक है। ये देखें इस तरह से, सी दिस, आप इसे किसी तरह से भी कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप ये देखें, सिलेक्शन टूल से सिर्फ जो अंदर की चीज़ें होती हैं, वर्ड्स होते हैं या कुछ भी ऑब्जेक्ट होते हैं, वो सिलेक्ट करने थोड़े से मुश्किल हो जाएंगे, क्योंकि मैंने यहाँ आर को सिलेक्ट करना था तो मेरे साथ मैंने जो जब इसे अपने माउस को ड्रैग किया तो मेरे पास ए बी सिलेक्ट हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा जो Lasso tool है वो काम आ सकता है, लेकिन फिर भी हम सिलेक्शन टूल से भी आर को सिलेक्ट कर सकते हैं। हम सिंपली जाके आर पे क्लिक करूँगी तो मेरा आर जो है वो सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो Lasso tool असल में यही है, फ्री हैंड सिलेक्शन है, ठीक है। तो इसमें आप इतना ज़्यादा कोई ये यूज़ भी नहीं होता, ना ही इतना ज़्यादा कोई मुश्किल है। अब आप जैसे चाहें इसे चेंज कर सकते हैं, इसकी वैल्यूज़ को चेंज कर सकते हैं। तो बस यही था, ठीक है। ओके, तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी आज की क्लास जो है वो अच्छी लगी होगी, समझ आई होगी। अगर किसी चीज़ की समझ नहीं आई तो मेरे से कमेंट में ज़रूर पूछिएगा, मैं आप लोगों को ज़रूर इसका जो है वो अगली वीडियो में बताऊंगी, ठीक है। थैंक यू सो मच. मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.